Hello everyone, welcome to classes. आज ये लेक्चर सेकंड है Modern History का क्वेश्चन का, जो कि ये बेसिकली स्टेट पीसीएस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये। आप इसको यूपी पीसीएस में यूज़ कर सकते हैं, बीपीएससी में भी आपको ये हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन पहला है कि the secret of the success of the East India Company in the India was, क्या सीक्रेट था सक्सेस का ईस्ट इंडिया कंपनी का इंडिया में? तो ये क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन में पहला ऑप्शन क्या है, absence of nationalism in India. दूसरा है कि the company army received western training and they had modern arms, ठीक है। सी क्या है, Indian soldiers lacked fidelity, consequently the one of the paid them sufficiently sufficient could have them on his services. तो अगर आप देखेंगे तो ये तीनों रीज़न था कंपनी का सक्सेस का। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव। कि उस समय अगर आप देखेंगे कि नेशनलिज्म की मतलब बहुत ज़्यादा मतलब वीकनेस था, मतलब एब्सेंस था, क्योंकि हर एक जो प्रोविंस था बेसिकली जो इंडिया में, ठीक है, जैसे कि अगर आप देखेंगे तो वो लोग सिर्फ अपने पर्टिकुलर उस जगह की बात करते थे, ना कि ऑल ओवर इंडिया की। एक वो था। अब क्या था कि जो कंपनी की आर्मी थी वो काफ़ी ट्रेन थी, वो मॉडर्नाइज थी, और हमारे लोग तलवार वगैरह से लड़ते थे, उनके पास बंदूकें हुआ करती थी, ठीक है। तो ये एक कारण था। तो अगर आप इसको, अगर आप ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, अगर आप इसको थोड़ा सा ढंग से अगर आप इसको समझेंगे तो इसके अंदर तीनों आंसर सही है। सेकंड क्या है, which one of the following was the emperor of India when British East India Company was formed in London. कौन भारत का गवर्न मतलब कि राजा था जिस समय ईस्ट इंडिया कंपनी जो लंदन में फॉर्म हुई थी? तो ये तो ये आपको इजी क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका केस का आंसर क्या है, इसका आंसर है अकबर। अकबर अगर आपका टाइम देखेंगे तो ये सोलह सौ सोलह सौ छः से पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ छः तक अकबर उस समय यहाँ पर राजा था, ठीक है, इंडिया में, एम्पेरर मुगल का, ठीक है। Where is where in India did the British set up their first factory. British ने पहला फैक्ट्री अपना कहाँ पे बनाया था? तो वो कहाँ था बेसिकली? गोवा पॉसिबल नहीं है क्योंकि उस समय यहाँ पर पुर्तगाल है। हुगली इन बंगाल पॉसिबल नहीं है। अमरकोट पॉसिबल नहीं है। आप इसे ऑप्शन आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। इसका आंसर क्या था? सूरत, ठीक है। Which of the following which of the British official defeated Portuguese at the Swali, जिसको हम बैटल ऑफ स्वाली बोलते हैं, जो कि सोलह सौ बारह में हुआ था बैटल ऑफ स्वाली, ठीक है। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि बैटल ऑफ स्वाली में ब्रिटिश ऑफिसर कौन था जो कि पुर्तगाल को हराया था? और बैटल ऑफ स्वाली के बाद ही आप देखेंगे कि पुर्तगाल का मतलब पुर्तगाल मतलब वहाँ से ख़त्म होते जाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर था थॉमस बेस्ट, उस समय गवर्नर थे वहाँ के, मतलब कि वो ऑफ सॉरी वो जो ऑफिशियल थे, ठीक है। विलियम हॉकिंस भी इसमें ऑप्शन है, थॉमस रॉ भी है, जोसेन चाइल्ड भी है। थॉमस रॉ और विलियम हॉकिंस का कंट्रीब्यूशन कहीं और है, ठीक है। चलिए फिफ्थ क्या है? Bombay was taken over by the English East India Company from Bombay किससे लिया गया था? इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। मतलब कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, बॉम्बे को किससे लिया था? तो वो पुर्तगाल से लिया था। पुर्तगाल ने बेसिकली इसको डॉरी में दे देता है, ठीक है बॉम्बे को, ठीक है। तो आप मुझे बताएँ कमेंट सेक्शन में कि जो डॉरी एक्ट है भारत में वो कब आया था, ठीक है। छठा क्या है कि कार्नेटिक वार किसके बीच में हुआ था? कार्नेटिक वार वार अगर आप देखेंगे तो ये इंग्लिश और फ्रेंच के बीच में हुआ था, ठीक है, कार्नेटिक वार, ठीक है। आप देखेंगे पहला कार्नेटिक वार जो था वो सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस तक में हुआ था, ठीक है। उसके बाद क्या था, इसका ये था फ़र्स्ट कार्नेटिक वार, ठीक है। अब इसको आपको सेवन क्वेश्चन क्या है कि arrange in the chronological order in their entry. तो आपको बताना है कि कौन पहले आए थे कौन बाद में आए थे। तो आपको पता है सबसे पहले कौन आए थे, तो पुर्तगाल आए थे चौदह सौ अंठानवे में। पुर्तगाल के बाद इंग्लिश नहीं आए थे, उससे पहले कौन आ गए थे, फ्रेंच आ गए थे। उसके बाद कौन आए थे, इंग्लिश, उसके बाद फ्रेंच। तो उसका मतलब फ्रेंच सबसे लास्ट में आए हैं भारत में। इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर टू वन थ्री, ठीक है। तो वो the following European was the last to come to pre independent India as a trader. मैं आपको इसका आंसर बता दिया हूँ कि वो कौन से थे, फ्रेंच था, ठीक है। Assessment assessment of land revenue on the basis of the nature of the soil and the quality of the crops, कि जो लैंड रेवेन्यू लगेगा वो सॉइल के हिसाब से लगेगा कि कौन सी सॉइल है, ठीक है, और कौन सा क्रॉप आप उस पर आप उसे प्रोड्यूस कर रहे हो, ठीक है। दूसरा दूसरा क्वेश्चन क्या है, use of mobile cannon in the warfare, warfare मतलब तोप का यूज़ करना। थर्ड क्या है, cultivation of the tobacco and the red chilli, मतलब कि कैसे कल्टीवेशन कर सकते हो आप तबाकू और रेड चिली का, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन इसको इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में, सॉरी मतलब कि इंग्लिश के द्वारा कौन सा इसमें इंट्रोड्यूस किया गया था। पहला ऑप्शन है वन, दूसरा ऑप्शन वन टू है, तीसरा क्या है टू थ्री है, और चौथा क्या है डी नन। तो अगर आप इसका आंसर देखेंगे तो इसका आंसर क्या होगा, नन होगा। क्यों? और आप देखेंगे पहला जो है assessment of land revenue on the basis of the nature of the soil and the quality of crop. अगर आप देखेंगे ये शेरशाह सूरी ने स्टार्ट किया था ये बेसिकली, ठीक है, मिडिवल इंडिया में, ठीक है। और क्या है कि use of cannon in the warfare, ये तो बाबर ने किया था, ठीक है। तो आप मुझे बताएँ कि कौन से वार में या फिर कौन से बैटल में इसको तोप को यूज़ किया गया था, तोप को, ठीक है। कल्टीवेशन ऑफ तंबाकू और रेड चिली ये तो आपको पुर्तगाल लेके आए थे, पुर्तगाली जब आए थे तो वो ये सब चीज़ लेकर के आए थे, तंबाकू, रेड चिली, टमाटो, ये सब उनका उनका कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। और दसवां क्वेश्चन क्या है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ कि ऑपरेशन विजय 1961 में हुआ था, इसमें बेसिकली क्या हुआ था ऑपरेशन विजय में? ऑपरेशन विजय में इंडिया ने किसे हराया था, ठीक है। उसके बाद वो वहाँ से ख़त्म हो गए थे, ठीक है।
सो आज के लिए इतना ही। ये थे कुछ आपको दस क्वेश्चन Modern History के, जो कि आपको स्टेट पीसीएस में काफ़ी ये यूज़फुल है। बीपीएससी यूपीएससी में मैं आपको सॉरी यूपी यूपीपीएससी में ये मैं आपको पहले बता दिया हूँ। सो, आज के लिए इतना ही। मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपके लिए लेक्चर थर्ड लेके आऊँगा Modern History पर ही। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को आप क्लिक कर सकते हैं। So okay take care bye bye.